हेलो दोस्तों, Sb Vlog में आप सबका स्वागत है। बोतल तो हर किसी के घर में होती ही है और हम लोग ऐसे ही इसको एक तरफ फेंक देते हैं या फिर कूड़े वाले को दे देते हैं। तो आज हम वही बोतल से, वेस्ट बोतल से किचन ऑर्गेनाइज़र तैयार करेंगे और उसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है या फिर कुछ खर्च भी नहीं होगा दोस्तों। और ये इतना अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार होगा। उसके लिए मैंने ढाई लीटर की बोतल लिया था और ऊपर पार्ट इस तरह से काट लिया है और थोड़ा काट मैंने काट लूँगी तो आप सब देख सकते हो, यानी कि मेरे बोलने से अगर अच्छे से देख लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से मैंने कट कर लिया है, यानी कि ऊपर पार्ट इतना ही चाहिए। अब इसको करना है क्या कि थोड़ा छेद बनानी है और कहाँ पे छेद बनानी है तो मैंने एक सीख गरम कर लिया है और इसकी मदद से पूरा इस तरह से छेद बना बना लूँगी। तो एक उंगलियाँ छोड़ छोड़ कर हम ये छेद कर लूँगी पूरा को। और इस छेद करने के बाद क्या करूँगी, आप स्किप ना करके पूरा वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए, छेद बनाना तो हो गया है और अब लिया है मैंने सिटी गोल्ड की जो चूड़ियाँ होती है उसी को लिया है। मेटल की कोई भी चूड़ी चलेगा, पर हाँ यहाँ पे कांच की चूड़ी नहीं लगेगी, तो मेटल की चूड़ी होगी तो ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस तरह से एक चूड़ी को मैंने कट कर लिया है और इस तरह से जो एस होती है उसी तरह से इसको ऐसे एक तरफ से घुमाएंगे और दूसरी तरफ दूसरी तरफ घुमा देंगे, तो इस तरह से एस जैसा तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने बहुत सारे कर लिया है, ये देखिए बहुत सारा कर लिया है। अब इसको सेट करने वाली हूँ। तो किस तरह से सेट करनी है, ये बहुत ही आसानी से सेट हो जाता है। इस तरह से इसके अंदर डाल दूँगी और डालने के बाद अच्छे से इसको चिपका लेना है, यानी कि जिस साइड मैंने डाला है उस साइड को अच्छे से चिपका लेनी है ताकि इधर उधर ना हिले। और ये जो ढक्कन है, ढक्कन ऐसे ही रहेगा। और मिडिल में मैंने तीन छेद लगानी है। तीन छेद इसलिए लगानी है क्योंकि इसको हैंग करनी है। मेरी सुनने से अगर थोड़ा ध्यान से देखोगे तो समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, जिस तरफ मैंने डाला है उसको इसकी इसकी मदद से, यानी कि इस प्लास की मदद से इसको चिपका लेंगे ताकि वो इधर उधर ना हिले। तो ये ज़रूर कर लेना दोस्तों। और इस तरह की रीयूज़ करने में सबको अच्छा नहीं लगता है, तो ये वीडियो है जिसको अच्छा लगता है उन लोगों के लिए। तो मैंने जो तीन छेद लगाई थी तो इसमें तीन डोरियाँ डाल दूँगी। तो मेरे पास कोई धागा नहीं था, इसीलिए मैंने जो साड़ी के पाड़ होते हैं तो उसी को कट करके इस तरह से तीन ले लिया है और तीन छेद में इस तरह से तीनों को डाल देना है। डालने के बाद इसको कैसे बांधना है थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए तीनों को एक साथ पकड़ेंगे अंदर की साइड और पकड़ के इसमें एक गांठ लगानी है। इस तरह से मैंने गांठ लगा दिया है। अब इसको ऊपर की साइड से इस तरह से खींच लेंगे और खींचने के बाद मिडिल में इस तरह से जो ढक्कन है, ढक्कन के पास अच्छे से सेट करके इसमें एक गांठ बांधनी है। और ये काम बहुत ही अच्छा से, यानी कि टाइट से करनी है दोस्तों। अगर ये काम अच्छा से कर लोगे तो ये बहुत ही बहुत ही अच्छा एक ऑर्गेनाइजर बन के तैयार हो जाएगा। और ये दो दो तीन तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो कैसे, कहाँ इस्तेमाल करनी है ये भी मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि किचन में अगर किसी की किचन छोटे हो या फिर एक ही घर में सब कुछ करना पड़ता है तो उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा एक तरीका है। इस तरह की कोई भी स्पैचुला हो या फिर कोई भी चीज़ किचन की इस तरह से हैंग करके रख सकते हो और इसमें ज़्यादा जगह भी नहीं लगेगा। कोई भी जगह इसको हैंग करके रख सकते हो, देखने में भी अच्छा लगेगा और ये सब अच्छे से ऑर्गेनाइजर भी हो जाएगा। तो अगर ये टिप ये आइडिया आप सबको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर दे देना। उसके बाद देखिए जो मैंने चूड़िया की एस बनाई थी और नीचे जो खुला था उसमें मैंने फिर से एक एक करके चूड़ियाँ डाल दिया है और अच्छे से चिपका दिया है। तो अगर आप इस तरह से कपड़े रखना चाहते हो या फिर दुपट्टा रखना चाहते हो तो इस तरह से बहुत सारे इतनी छोटी, इतनी कम जगह में बहुत सारे कपड़े अटैच करके रख सकते हो, देखने में भी अच्छा लगेगा और एक जगह ऑर्गेनाइजर होके रहेगा। तो मैंने इसमें सारा का सारा दुपट्टा इसमें डाल दिया है तो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों। तो आप सब कपड़े भी यहाँ पे रख सकते हो या फिर छोटे बच्चे के जो मोजे होते हैं या फिर अभी जो ठंड आती है आ, सर के कैप जो होती है वो सब भी रख सकते हो, कोई भी चीज़ रख सकते हो अपने मनपसंद। तो मैंने आप सबके साथ दो तरीके शेयर किया है। चलिए बढ़ती हूँ अगले टिप की तरफ। तो अगले टिप होगी इस तरह की कंगन को लेकर। तो ये कंगन की कलर फेक हो गया है तो इसलिए मैंने इसको एक तरफ रख दिया था। तो आज मैं इसको काम में लगाने वाली हूँ। तो इस तरह से जो पर्दे होते हैं बेडरूम की हो या फिर कोई भी जगह की पर्दे होते हैं तो इस तरह की करने कभी-कभी हमें करना पड़ता है। तो इस तरह से अगर एक कंगन को डाल देंगे तो देखने में बढ़िया लगेगा और ये कंगन भी आ, काम में आ जाएगा दोस्तों। ये आइडिया भी आप सब ट्राई करके देख सकते हो। अगर आप सबको मेरी वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर बनता है। और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने में कंजूसी कैसी दोस्तों, अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना तो एकदम से फ्री है। तो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, फिर कल मिलेंगे।